रूडी साहब आपकी पास मांग लिए प्लीज आम्रेदर सिंग लार्फ प्लीज सर्वापती मैं थोड़ा तन्वाद करना चौना है कि तुसी आज मैंनो एस सदन विच राष्ट्रपती दे पाशन ते बोलन दा मौका दिता बहिए आप रूडी साब मैं उस तर्थी तो होना है जिस तर्थी तो जड़ी तर्थी गुरुआ पीरा पगंबना दी तर्थी है जवाना दी तर्थी है ते किसाना दी तर्थी है ते मैं अपने पाशन देन तो पहला सहिबे कमाल गुरू गुबिन सिंग्जी महराजी दा ओ जड़ा फर्मादिता फर्मान दे अशिवावर मुहे एहे शुब कर मनते कब हूना टरू ना टरू हर सो जब जाए लरू निस्चे करे अपनी जीत करूँ सचे पाशा दाए फर्मान दे नाल मैं आज एस लोग सबाच बोलन लगें सबापती मैं आपको बताना चाहता हूँ मैंने कहा कि मैं गुरूओं की धर्ती और जवानों की धर्ती और किसानों की धर्ती से आता हूँ जवानों की बात आज हमारे आदर्मिया राहुल गांदी ने किये हलाकि विपक्ष दुबारा उसको गुमाने का काम किया लेकिन राहुल गांदी ने एक बात कही कि अगनी वीर को शहीद का धर्जा इस देश में मिलना चाहिए मैं इसलिए कह रहा हूं सबाबती साथ कभी कभी तो मेरे को लटाए कि पंजाब को ये हिंदोस्तान की सरकार भूल गई है कभी कभी मेरे को ये भी मحसूस होता है कि शायद हम हिंदोस्तान के कहीं किसी नक्षे में है जा नहीं जिस परकार से हमारे सरकार का हमारे पंजाब के लोगों की तर्फ विवार है ऐसा हमें महसूस होता है मैं आपको बताना चाहता हूँ सबापती साथ जब हिंदोस्तान के देश के परदान मंत्री जब लाल किले पर जंडा लहराते हैं और मैं घरव से कह सकता हूँ कि उस जंडा लहराने में पंजाब के हजारों नौचवान लोगों ने अपनी शहादत दी है यह अफसर इसलिए पर आपत हुआ है सबापती साथ मैं कहना चाहता हूँ सबापती साथ मैं अपने किसान की बात करना चाहता हूँ पिछले देर साथ से सबापती साथ पंजाब का किसान देश का किसान आज बड़ी बड़ी बाते की गई आदर्वियां मंत्री मोहोदे कहें कि हमने MSP दिये MSP आपने दिये 1967 में कॉंग्रस की सरकार ने किसान के लिए MSP दिया था जब देश भूखा वर रात तो पंजाब के लोगों ने इन किसानों ने देश के किसानों ने देश के लोगों का पेट भरने का काम किया आज कोई कोई असान नहीं कर रहा है कि हम उनको MSP दे रहें किसान लीगल गरंटी मांगता है सबापती साब MSP की लीगल ग्रंटी आपको मैं बताना चाता हूँ 700 किसान पंजाब का शहीद हुआ पर मेरी एक आधरनिया हमारी संसद ने उन किसानों की माओं के बारे में ये कहा कि ये तो 100-100 रुपए पे भारे पे लाए हुए लोग है मेरे को शिर्म आते लिए इस बार किसान और आज आज वो किसान बिल्ली के बार्डर अपनी बात सुनाने के लिए दिल्ली आना चाहता है क्या दिल्ली देश से अलग है क्या दिल्ली में पंजाब के किसान नहीं आ सकते हमें हर्याना के बॉर्डर पर रोक कर हमारे पर गोलियां चलाई जा रही है हजारों लोग किसान हमारे वहाँ पर इंजड हुए और कहियों की मृत्यू हो गई मौत हो गई है लेकिन किसान की लेकिन सरकार की तरफ से गर्मी है 45-47 डिगरी में बेठा किसान चीच चीचर पुकार रहा है कि हमें MSP की लीगल गरंटी दो हमने दिल्ली जाना है लेकिन उन्हों को अदेश है हर्याना की पुलिस को ये देश के ग्रेमंत्री के द्वारा दिया गिया हो देश कि पंजाब का अगर कोई व्यक्ति दिल्ली की तरफ किसान मूँ करेगा तो गोलियों से उसको मार दिया जाएगा ऐसा हमारे साथ विवार हो रहा है सभापती साथ ये हाला थे आप कहते हो किसानों को आपने किसान नो किसान निदी योजना में आपने बड़ा कोई इनकलाब खड़ा कर दिया आपने कहा कि तीन लाख बीस हजार करोड लोगों को हमने बीस हजार करोड दिया है किसान निदी योजना के तहब मैं पजाब की बात पताना चाहता हूँ अंदोलन के बात हमारे साथ किस परकार का वेवार हुआ दोहजार उन्नीस बीस में तैईस लाख लोगों को किसान निदी योजना का फाइदा मिलता था जब हम अंदोलन किया सरकार को काले कनून जो तीन बने थे वो सस्पेंड करने पड़े वापस नहीं लिये तो इन्हों ने कहा कि आप इनकी निदी योजना बंद करो 2023 और 24 में और रिकॉर्ड बोर रहा हूं फ्लोर अफ दी हाउस आठ लाख चपन हजार लोगों के किसान निदी योजना से नाम काट दी गे ये गए ये छोटी बात नहीं है पर कहा गया कि इनके कागेज इनकम्प्लीट थे इसलिए हमने इनके इनके ये खाते कार दिये गए तो पहले आपने कैसे दे दिये साड़े 23 लाख लोगों को मैं चलो ज़्यादा कुछ ना कहते हुए मैं आगे एक बात और करनी चाहता हूँ सभापती साब ये किसान का हाल है मैं बताना चाहता हूँ अभी मैं देज नंबर 19 पे पढ़ रहा था कि ये भारतिया नियाएं सनिता जानि की पीनल कोड विल कम इंटू फोर्स इन दा कंट्री फ्रम दा फरस्ट अफ जलाई लोगों को इंसाफ देने के लिए और देश के ग्रैमंत्री ने लॉइन ओर्डर की बात कही कि पंजाब में लॉइन ओर्डर की सिथी ठीक नहीं है आज से चार पंच महीने खेले मैं आपको ये कहना चाहता हूँ आप लोगों को जस्टिस देने के लिए ये लोग लेकर आ रहे है आप कभी पाकिस्टान की बात करते है कभी चाइना की बात करते है कभी कुछ और कहते है लेकिन मैं आज इस सदन में एक बात कहनी चाहता हूँ सबापतिसाब हमारा एक साथी था उसका नाम था सिद्दू मुझे वाला एक कलाकर था दुनिया में उसका नाम था चाहे तमिलाडू हो चाहे मारश्ट्रा हो चाहे केरला हो चाहे न्यूँ यॉर्क हो उसके गाने पर दुनिया जूम हुटती थी और मैं यह भी कहना चाहता हूँ सबापती साथ ताइम स्कوئر नीव यर्क में हर तीसरे दें सिद्दू मुसे वाला बजता है बिल बोर्ड जो बिल बोर्ड दुनिया के सो गाने उन में से सिद्दू मुसे वाला हर रोड पहले दूसरे तीसरे नंबर पे वो विक्ति रहता है उसके साथ हुआ क्या? मैं आज इस सदन को जाद करी और बताना चाहता हूँ आपके बाद्यम से क्या हुआ? अठाइस साल के नौजवान के साथ हम नैशनल स्क्यूरिटी भी बाद करते हैं आप कहते हैं हिंदो साइन में परिंदा भी पर नहीं मार सकता आप ये कहते हैं कि हम हैं चिंता मत कीजिए लेकिन क्या हुआ नौजवान अठाइस साल के नौजवान को गोलियों से मार मार कर दस गोलियां मार कर दिंदे हड़े मार दिया गया और मारा किसने सभापती साथ बहुत से लोग मारे जाते हैं मारा किसी एक तेहार जेल में बैठा एक गैंगस्टर जिसका नाम लॉरेंस विश्णुई है उसने मार कर कहा जेल से इंटर्व्यू दिया और कहा मैंने मारा है मैंने मारा है अभी तो सिद्दू मुसे वाला मारा है अभी इसके बाप को भी मरना होगा जेल से इंटरव्यू दिया आप नेशनल स्क्राइट ली बात करते है कब इंसाफ लगा सिद्दू मुसे वाला को क्या होगा 18 साल का लोजवान जिसकी मां के एक बेटा था एक और बिना शादी के शादी के ब्या में हमारे सर पर सेरे बंदे जाते है सेरा बंदी होती है आपके भी होती है डेट बाडी पड़ी से डेट बाडी पर मेरी उस मांने सिद्दू मुसे वाले की मांने फिर सेरा लेकर आए और अपने बेटे के लाश पर सर पर सेरा बांद के उसकी वदाई गी यह यह हलात है आप देश के गिराह मंत्री हैं इंसाफ दिलाएं और जेलों में बैठे ऐसे गैंक्स्टर को आप निकाल के उस परवार को इंसाफ दे लास बाक सरू एक मिनिट में खत मौपती साहब मैं ये इसमें लिखाए पेज नंबर फॉर पेज नंबर फॉर पॉइंट नंबर फाई क्या लिखाए नाओ माई गम्मेट इस स्ट्राइविंग तो मेक इंडिया दा थर्ड लार्जेस्ट एक्रॉनमी इंड वाल्ड कैसे बनेगा साब मैं मैं सब उस शहर से आता हूं लोदियाना से जो हिंदोस्तान का कभी कभी इस्ट मेंचस्टर कहा जाता है जिसको आज क्या हलात होगे हैं इंडिस्ट्री के डाइंग इंडिस्ट्री है सरवाप साइकल इंडिस्ट्री है लोग छोड़ छोड़ के कारोबार धिंदा बंद करके आप चले जा रह हमें इस सरकार ने कुछ नहीं दिया अगर दिया है हिंदोस्तान की सरकार ने लद्याना को सबसे बड़ा शहर है पंजाब का तो कोई खड़ा होकर व्यक्ति बता दे कि हमने यह दिया है मैं क्या कहना चाहता हूँ कि एक साइकल इंडस्ट्री है साब जा तो चाइना में साइकल बनता है जा पंजाब में साइकल बनता है चाइना में साइकल की पॉड़क्शन क्या है आप हरान हो जाओगे अप मेकिन इंडिया की बात करते हो थाईस से तीस करोड एक साल की चाइना production करता है एक साल की 23 से 30 करोल लेकिन लोडियाना क्या production करता है 2.5 करोल क्यों वज़ा क्या है हमारा cycle 3500 रपे का शुरुआत में बिकता है लेकिन चाइना का cycle 300 डॉलर से शुरु होकर 2 लाट में बिकता है इसका कारण क्या है making India making India wrong policies जब तक ये wrong policies है आप समप किजे तब तक हमारा देश तरक्की नहीं कर सकता कैसे तरक्की करेंगे आपकी wrong policies की वज़ा से आज हमारी इंडस्ट्री जो लेद्याना की इंडस्ट्री है उसके ये हलात हो गए आम तमे एक लाइन में समापत करना चाहता हूँ हमारा भाईचारा बहुत काईम है स्पिकर साब पंजाब के लोग बेशच चाहे किसी पार्टी को वोट दो आम अगमी पार्टी को लोगे ने वोट दिया हकाली दिल को दिया कॉंग्रस को दिया बीडेद पीषा लोगे भी दिया लेकिं लेकिना हमकास का भाईचारा यह कभी तूटा इस पहली बार राम जी के नाम पर बगवान राम के नाम पर बगवान हमारे भी है एनके अके और बगवान ने बता दिया और जोध्या से ये संदेश किया पुरे देश्टर में कि राम बगवान